एपिसोड नंबर 15 की स्टार्टिंग होती है और मो यान से कह रहा होता है, एक मिनट रुको। फिर वो उसको कॉन्ट्रैक्ट पेपर दिखाते हुए कहता है, इन पेपर पर साइन करने के बाद ही तुम्हें तुम्हारा स्टूडेंट आईडी कार्ड मिलेगा। ये सुन यान घबराते हुए कहती है, कॉन्ट्रैक्ट? फिर मो कहता है, अगर तुम्हें कॉलेज जाना है तो तुम्हें मेरी पत्नी बनना होगा। ये सुन यान कांपते हुए कहती है, अगर मैं साइन करने से मना कर दूं तो क्या होगा? फिर मो स्टूडेंट आईडी को जलाने लगता है, तभी यान उसे थप्पड़ मार देती है। फिर हमें पता चलता है कि वो सपना देख रही होती है। फिर यान रोते हुए कहती है, इसे मत जलाओ, मैं कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करती हूँ, ठीक है। फिर वो कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन कर देती है और फिर मो उससे कहता है, अब जब तुमने इस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर दिया है तो अब से तुम मेरी पत्नी बन गई हो और अब तुम्हें मेरी हर बात माननी होगी, चाहे वो कुछ भी हो। फिर यान कहती है, क्या इस कॉन्ट्रैक्ट में कोई समय सीमा है? फिर मो यान के पास आकर उससे कहता है, अब मैं तुमसे ऊब गया हूँ। फिर मो उस आईडी कार्ड को जलाने लगता है, तभी यान कहती है, नहीं नहीं ऐसा मत करो। फिर मो रुक जाता है और यान चैन की सांस लेती है और मो फिर से उस आईडी कार्ड को जलाने लगता है और फिर यान गुस्से से कहती है, फिर से? और फिर मो रुक जाता है और ये सब करके मो को बहुत मजा आ रहा होता है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि यान खाना बनाते हुए मन में कह रही होती है, आखिरकार मैं कॉलेज जा सकूंगी और मैं ये ग्रैंडमा को बताऊंगी तो वो भी खुश हो जाएंगी। पर मेरे अंकल का परिवार जानता है कि ग्रैंडमा मेरे लिए कितनी इम्पोर्टेंट है, इसलिए वो लोग बिना किसी डर के मुझको धमकाते रहते हैं और अब मैंने तो खुद की आजादी खो दी है। और तभी मो उसके पास आते हुए उससे कहता है, तुमने अभी तक मेरे लेट नाइट का नाश्ता नहीं बनाया क्या? फिर वो उसे रोता हुआ देखता है और कहता है, क्या बात है? फिर यान अपने आंसू पोंछते हुए कहती है, कुछ नहीं। फिर मो उसके बाजू में आकर बैठ जाता है और कहता है, क्या तुम्हें किसी ने धमकाया है? फिर यान कहती है, नहीं, बस मुझे अपनी घर की याद आ रही है। तब मो उससे कहता है, तुम्हारे पिता ने तुम्हें मुझे बेच दिया है उनकी कंपनी को बचाने के लिए, फिर भी तुम उनकी याद कर रही हो। ये सुन यान चिल्लाते हुए कहती है, वो मेरा परिवार बिल्कुल नहीं है। फिर वो मन में कहती है, एक पल के लिए मैं सच में जोर से चिल्लाना चाहती थी। फिर मो उससे कहता है, ठीक है अब रोना बंद करो, बिना अपने परिवार के बारे में एक शब्द बोले। और गाइस इसके साथ एपिसोड नंबर 15 यहाँ एंड होता है। पसंद आए तो लाइक एंड subscribe जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।